जी तो पिछले लेसन में भी हम लोगों ने एक बहुत इंटरेस्टिंग जो है टेक्निक लर्न की थी लेआउट के हवाले से, और इस लेसन में एक और बहुत इंटरेस्टिंग और बड़ी ज़बरदस्त टेक्निक मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप लोग बहुत खूबसूरत लेआउट्स जो हैं वो बना सकते हैं, तरतीब दे सकते हैं। अच्छा, ये जो टेक्निक है इसका नाम है scale एंड हायरार्की। अच्छा, scale के हवाले से मैं पहले भी आप लोगों को पिछले लेसन्स में बहुत डिटेल के अंदर समझा चुका हूँ और बता चुका हूँ। यहाँ पे हायरार्की जो है इसको मैं थोड़ा सा आप लोगों के लिए इजी करता चलूँ और डिफ़ाइन करता चलूँ। हायरार्की का मतलब होता है कि चीज़ों को उनके ख़ास रैंक्स के हवाले से और उनकी इम्पोर्टेंस के हवाले से तरतीब देना, यानी एक ऐसा इंतज़ामी ढांचा तरतीब देना कि जो चीज़ों की इम्पोर्टेंस के हवाले से हो। इसकी एक बहुत ही आसान तरीन मिसाल हमारी डेली लाइफ से मैं आपको बताता हूँ। आप किसी भी इदारे के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे डिफरेंट रैंक्स के लोग होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी इदारे में जाएँ तो वहाँ पे एक सीईओ होगा, सीईओ के अलावा वहाँ पे आपको फिर उसके बाद सीईओ के बाद डायरेक्टर्स मिलेंगे, जीएम्स मिलेंगे, उसके बाद आपको मैनेजर्स मिलेंगे और फिर मैनेजर्स के नीचे मज़ीद जो वर्कर्स हैं वो आएंगे और फिर उनके मज़ीद नीचे जो है वो और लोग होंगे जो डिफरेंट शोबों से ताल्लुक़ रखते होंगे और अपनी जो फील्ड के अंदर काम कर रहे होंगे, अपनी सर्विसेज दे रहे होंगे। अच्छा, अब ये जो बेसिकली रैंक वाइज जिस तरह हमने देखा कि एक कंपनी के अंदर सबसे ऊपर एक बॉस है, वो एक सीईओ है, फिर उसके बाद एक जो है वो एक बड़े ओहदे का बंदा है, फिर उसके बाद एक और ओहदे पे है, तो इस तरह ये ओहदों के लिहाज से या रैंक वाइज अब ये बेसिकली जो पोजीशन है उस पोजीशन की इम्पोर्टेंस के हवाले से हमारे पास एक हायरार्की आ जाती है किसी भी चीज़ की। तो हम जब लेआउट क्रिएट कर रहे होते हैं तो हमारे पास उस लेआउट के अंदर जो डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं हमारे, उनको हम कुछ इस तरह से तरतीब दे सकते हैं, उनको हम कुछ इस तरह से फॉर्मुलेट कर सकते हैं और अरेंज कर सकते हैं कि जो हमारा डिज़ाइन है उसके अंदर एक ख़ास किस्म की हायरार्की पैदा हो जाए। अब ये हम किस तरह से करते हैं? ये हम बेसिकली scale को, किसी भी चीज़ के scale को एडजस्ट करके कर सकते हैं, यानी कि हमारे पास डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, उनके स्केल्स को हम बड़ा छोटा करके और उनको जो है वो एडजस्ट करके हम क्या करेंगे कि हम हायरार्की अपने डिज़ाइन के अंदर क्रिएट कर लेंगे।
अच्छा, हायरार्की जो है और Scale जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और डिज़ाइन बनाते हुए ख़ास तौर पे ऐसी जगहों पे जहाँ पे टेक्स्ट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता हो, वहाँ पे ये जो हायरार्की वाली जो, जो हमारे पास टेक्निक है इसको हम बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़े इंटरेस्टिंग डिज़ाइन जो हैं वो क्रिएट कर सकते हैं। आप लोगों ने अखबार देखी होगी, अखबार के अंदर शायद पहले भी मैंने आपसे जिक्र किया हो कि अखबार के अंदर आप लोग देखते हैं कि एक बड़ी हेडिंग होती है, उसके बाद एक सब हेडिंग होती है, उसके बाद फिर कॉलम वाइज जो है वो बॉडी टेक्स्ट दिया गया होता है। अब ये जो बेसिकली इंफॉर्मेशन की इम्पोर्टेंस के हवाले से एक ख़ास हायरार्की है जो सेट कर दी गई है उस डिज़ाइन के अंदर और उसके हवाले से ही हम उसको देखते हैं। मिसाल के तौर पे ये एक न्यूज़पेपर कटिंग है, इसको अगर आप ज़रा गौर से देखें ये न्यूज़पेपर का एक पेज है और इसके डिज़ाइन में अगर आप देखें नील आर्मस्ट्रॉन्ग जब चांद पे गया था तो उसके ऊपर जो न्यूज़पेपर्स में ख़बरें छपी उसमें से एक न्यूज़पेपर की जो है वो न्यूज़ कटिंग है। अच्छा, इसमें आप देखें कि सबसे ऊपर जो टाइटल है ऑन द मून, जो मेन टाइटल है, मेन हेडिंग है, वो सबसे बड़ी करके और बहुत बोल्ड करके हैवी करके दी गई है। उसके बाद उसके नीचे जो सब हेडिंग है a giant leap for all of mankind, वो बताई गई है और उसका जो साइज़ है वो जो हमारा टाइटल था या हेडिंग थी उसकी निस्बत कदरे छोटा है। लिहाजा हमारी नज़र सबसे पहले उस ऑन द मून वाले सेंटेंस पे, उस टाइटल पे या उस हेडिंग पे जाती है, उसके बाद इस दूसरी लाइन पे हमारी नज़र जाएगी और उसके बाद जो नीचे बॉडी टेक्स्ट दिया गया पिक्चर के बिल्कुल साथ, उसके ऊपर हमारी जो नज़र वो जाके ठहरेगी। तो अब ये आप लोगों ने देखा कि ये बेसिकली हायरार्की होती है और इसकी मदद से हम लोग बहुत आसानी से अपने डिज़ाइंस के अंदर जो है वो इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हैं। ना सिर्फ इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हैं बल्कि मैं आपको यहाँ पे ये चीज़ बताता चलूँ, हायरार्की की टेक्निक को इस्तेमाल करते हुए आप अपने डिज़ाइन के तमाम पोर्शंस को उनके इम्पोर्टेंस के हवाले से आप डिवाइड कर सकते हैं। और अगर आपके डिज़ाइन के अंदर हायरार्की होगी तो जैसे अभी मैंने आपको ये एक एग्जांपल में दिखाया था तो आपको पता चला कि हायरार्की की मदद से होता क्या है कि पहले जो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस पर ध्यान जाता है, फिर जो उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ है और फिर उसके बाद, और इस तरह से एक तसलसल के अंदर देखने वाला जो है वो आपकी लेआउट में कोई भी चीज़ मिस नहीं करता, वो वन बाय वन जो है वो एक ख़ास ऑर्डर में, ख़ास तरतीब में तमाम पोर्शंस को और तमाम एलिमेंट्स को देखता चला जाता है। ये एक और मैं यहाँ पे आप लोगों से डिज़ाइन शेयर करना चाहता हूँ।
बीटहोवन ये एक म्यूज़िक कंपोज़र है और इसके हवाले से ये एक पोस्टर जो है वो डिज़ाइन किया गया है। अच्छा, मैं यहाँ पे आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि ये जो एग्जांपल्स मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि इनके जो डिज़ाइनर्स हैं उनके नाम भी यहाँ पे साथ दिए गए हैं, तो वो भी आप जो है वो रीड कर सकते हैं। अच्छा, ये जो पोस्टर है इसको अगर आप गौर से देखें तो इमेज जो है, जो बीटहोवन जो कंपोज़र है जिसके ऊपर बेसिकली ये डिज़ाइन बनाया गया है, उसके इमेज को सबसे बड़ा करके तकरीबन पूरे जो Scale है हमारा, जो पूरा यानी कि जो इस पिक्चर का या इस डिज़ाइन का जो टोटल Scale है, उस पूरे Scale के ऊपर उस पिक्चर को एडजस्ट किया गया है। और उसके बरक्स जो टेक्स्ट है, एक लाइन लिखी हुई है, आप नीचे देख सकते हैं बीटहोवन, और उसके नीचे मज़ीद छोटे साइज़ के अंदर कुछ बॉडी टेक्स्ट दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले वो इमेज है, वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, उसको सबसे बड़ा दिखाया गया है। उसके बाद ये बीटहोवन का जो टाइटल है और उसके बाद जो उसके नीचे मज़ीद इंफॉर्मेशन है उसको बॉडी टेक्स्ट की सूरत में दिया गया है। तो इस तरह से हायरार्की क्रिएट करके इस लेआउट के अंदर स्टेप बाय स्टेप तमाम चीज़ों को इम्पॉर्टेंट भी बना दिया गया है और जो ध्यान है वो उन तमाम की तरफ step by step one by one जो है वो डाइवर्ट किया गया है। अच्छा, इसी तरह से डिज़ाइन जब भी हम बना रहे होते हैं तो हम डेफिनेटली हायरार्की की मदद से अपने डिज़ाइन के तमाम पोर्शंस को जो है वो हाईलाइट कर सकते हैं और उनकी इम्पोर्टेंस को जो है वो उजागर कर सकते हैं। ये एक और डिज़ाइन है, ये आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि एक सिलुएट के अंदर एक इमेज है, छोटा सा करके, बहुत ही स्मॉल Scale का दो ह्यूमन फिगर हैं, जो कि आपको नज़र आ रहा है कि जो लोअर एंड है डिज़ाइन का उससे थोड़ा सा ऊपर आपको वो जो एक आग वाला विजुअल है उसके करीब नज़र आ रहे हैं। अच्छा, उसके पीछे बैकग्राउंड पे बहुत बड़े Scale में एक बहुत बड़ा मैसिव लेआउट है, मैसिव यानी कि एक बहुत ह्यूज लेआउट है, एक बहुत ह्यूज जो है वो लैंडस्केप है। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि बहुत बड़े बड़े पहाड़ आपको नज़र आ रहे हैं, फिर उनके पीछे आपको काफ़ी बड़े जो है वो क्लाउड्स भी जो हैं वो अपर पोर्शन में इमेज के वो भी आपको नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह से अब इस डिज़ाइन के अंदर भी अगर हम गौर करें तो बेसिकली यहाँ पे भी हायरार्की का इस्तेमाल किया गया है। अच्छा, यहाँ पे जो छोटा सा सिलुएट इमेज है उसकी एक अपनी इम्पोर्टेंस है, उस पर अपनी एक जो अटेंशन है वो वो खुद ग्रैब कर रहा है, ठीक है, क्योंकि वो सिलुएट में है और बहुत छोटा करके है। तो यहाँ पे एक और चीज़ आपको पता चली, जो अटेंशन है वो सिर्फ बड़ी चीज़ों की तरफ नहीं जाती, अटेंशन एक छोटी चीज़ भी जो है वो भी हासिल कर सकती है, उसकी तरफ भी हमारा ध्यान जा सकता है अगर उसको किसी बहुत बड़ी चीज़ के साथ इस्तेमाल किया जाए और उसके साथ अरेंज किया जाए। तो यहाँ पे इस विजुअल में हम इस सिलुएट को देखते हैं और उसके बाद फिर हम जो है वो हमारा ध्यान जाता है इन बड़े बड़े पहाड़ों की तरफ और पीछे फिर क्लाउड्स की तरफ। तो इस तरह से ख़ास हायरार्की के अंदर।
जो है वो यहाँ पे भी विजुअल क्रिएट किया गया है। अब इस इमेज में ख़ास बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि यहाँ पे रिवर्स तरीके से हायरार्की इस्तेमाल की गई है, यानी कि यहाँ पे पहले हमारा ध्यान जो है वो खुद ब खुद जाता है उस छोटे Scale की चीज़ पे और फिर उसके बाद बड़े Scale की चीज़ पे हमारा ध्यान जाता है। तो बेसिकली पता ये चला कि हम जब हायरार्की बनाते हैं अपनी लेआउट्स के अंदर तो हम बड़ी चीज़ों को भी पहले हाईलाइट कर सकते हैं और छोटी चीज़ों को भी इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं कि हम दोनों तरीके से वाइस वर्सा जो है वो अपने डिज़ाइंस क्रिएट कर सकते हैं। यानी कि देखने वाले की आंख जो है वो पहले बड़ी चीज़ की तरफ जाए या पहले जो छोटे Scale की चीज़ है उसकी तरफ जाए, ये डिसीजन हम खुद अपने डिज़ाइंस के अंदर कर सकते हैं। तो आप लोगों ने देखा कि Scale और हायरार्की जो है इसकी मदद से हम कितने इंटरेस्टिंग लेआउट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। आप लोगों ने अब इसको जो है वो एक्सप्लोर करना है, इसके ऊपर मज़ीद रिसर्च करनी है और आप लोगों ने अपने डिज़ाइंस के अंदर, अपने लेआउट्स में इस टेक्निक को जो है वो इस्तेमाल करना है और इससे डेफिनेटली आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेसन में कोई एक और बड़ी इंटरेस्टिंग टेक्निक लेआउट के हवाले से आप लोगों से डिस्कस।